हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं mp police constable परीक्षा 2017 में 8 सितंबर 2017 की फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए जीके, जीएस और साइंस के क्वेश्चन, जो कि आने वाली mp police 2021 की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन भी जरूर दबा लीजिए ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँचते रहें। तो चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, मध्य प्रदेश का सबसे अधिक आबादी वाला शहर कौन सा है? चार ऑप्शन आपको बताना है, इनमें से मध्य प्रदेश का सबसे अधिक आबादी वाला शहर कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, इंदौर। इंदौर मध्य प्रदेश का सबसे अधिक आबादी वाला शहर है। इंदौर को मिनी मुंबई के नाम से भी जाना जाता है और भारत में सबसे अधिक आबादी वाला शहर है मुंबई। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, कौन सा स्थान भारतीय मानक समय के निर्धारण हेतु संदर्भ माना जाता है? चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से कौन सा स्थान भारतीय मानक समय के निर्धारण हेतु संदर्भ माना जाता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, इलाहाबाद। इलाहाबाद के नैनी से भारतीय मानक रेखा समय गुजरती है और इलाहाबाद उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ। उत्तर प्रदेश के सीएम है योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश की गवर्नर है आनंदीबेन पटेल और आनंदीबेन पटेल उत्तर प्रदेश के साथ साथ मध्य प्रदेश राज्य की भी गवर्नर हैं, तो इसे भी आप याद रखें। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, कौन सा स्मारक 2008 में यूनेस्को द्वारा मध्य प्रदेश में विश्व विरासत स्थल के रूप में घोषित किया गया था? पूछा गया आपसे कौन सा स्मारक 2008 में यूनेस्को द्वारा मध्य प्रदेश में विश्व विरासत स्थल के रूप में घोषित किया गया था? चार ऑप्शन है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, भीमबेटका की गुफाएं। भीमबेटका की गुफाओं को 2008 में यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत स्थल में शामिल किया गया था और भीमबेटका की गुफाएं मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, भारत में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से कौन सा भारत का सबसे ऊंचा बांध है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, टिहरी बांध। टिहरी बांध भारत का सबसे ऊंचा बांध है और टिहरी बांध उत्तराखंड राज्य में भागीरथी नदी पर बना हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, उन्नीस सौ सैंतालीस में जम्मू और कश्मीर के प्रधानमंत्री कौन थे? चार ऑप्शन और आपको बताना है कि उन्नीस सौ सैंतालीस के दौरान जम्मू और कश्मीर के प्रधानमंत्री कौन थे। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, शेख अब्दुल्ला। उन्नीस सौ सैंतालीस में जम्मू और कश्मीर के प्रधानमंत्री शेख अब्दुल्ला थे और वर्तमान में जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा हैं और वर्तमान समय में जम्मू कश्मीर को विभाजित करके दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया गया है। तो जम्मू कश्मीर के वर्तमान लेफ्टिनेंट गवर्नर है मनोज सिन्हा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, किसके नेतृत्व में ऑपरेशन ब्लू स्टार किया गया था? चार ऑप्शन है आपको बताना है इनमें से किसके नेतृत्व में ऑपरेशन ब्लू स्टार किया गया था। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, इंदिरा गांधी।
इंदिरा गांधी के नेतृत्व में ऑपरेशन ब्लू स्टार उन्नीस सौ चौरासी में अमृतसर स्थित हरमिंदर साहिब परिसर को खालिस्तान समर्थक जनरल सिंह भिंडरावाले और उनके समर्थकों द्वारा खाली कराने के लिए चलाया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, किस भारतीय शहर में ताजमहल स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, आगरा में। आगरा में ताजमहल स्थित है और ताजमहल का निर्माण शाहजहां ने मुमताज महल की याद में करवाया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, भारतीय संविधान में पहला संशोधन निम्नांकित में से किससे संबंधित था? चार ऑप्शन और आपको बताना है भारतीय संविधान में पहला संशोधन किससे संबंधित था। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, मूलभूत अधिकार से। भारतीय संविधान में पहला संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया और यह संविधान संशोधन मूलभूत अधिकारों से संबंधित था। दोस्तों, यह प्रश्न mp police की सात, यहाँ आज की शिफ्ट में पूछा गया था, या सात तारीख को, मतलब एक दिन पहले ही पूछा गया था और उससे पहले पाँच सितंबर के दिन भी पूछा गया था। मैंने अभी तीनों वीडियो बनाए हैं और तीनों ही वीडियो में यह क्वेश्चन आया था, तो इसे आप अच्छे से याद कर लें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, कोपरा, बयामा और बियरना सभी किसकी सहायक नदियां हैं? चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से कोपरा, बयामा और बियरना किसकी सहायक नदियां हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, केन नदी की सहायक नदियां हैं। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, किसे फ्लाइंग सिख ऑफ इंडिया कहा जाता है? चार ऑप्शन और आपको बताना है इनमें से किसे फ्लाइंग सिख ऑफ इंडिया कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, मिल्खा सिंह को। मिल्खा सिंह को फ्लाइंग सिख ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है और मिल्खा सिंह एथलेटिक खेल से संबंधित थे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, भारत के लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? भारत के लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, सरदार वल्लभ भाई पटेल को। भारत के लौह पुरुष के रूप में सरदार वल्लभ भाई पटेल को जाना जाता है। सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत के पहले गृह मंत्री तथा उप प्रधानमंत्री थे। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति कौन है? चार ऑप्शन है और आपको बताना है कि नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति कौन है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, विजय भटकर। वर्तमान की बात की जाए तो वर्तमान 2021 में भी नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति विजय भटकर हैं। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, लोकसभा में सर्वाधिक सेवा में रहने वाले अध्यक्ष कौन हैं? चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से कौन लोकसभा में सर्वाधिक सेवा में रहने वाले अध्यक्ष हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, बलराम जाखड़। बलराम जाखड़ लोकसभा में सर्वाधिक सेवा में रहने वाले अध्यक्ष हैं। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी हिमाचल प्रदेश की दूसरी राजधानी है? चार ऑप्शन और आपको बताना है इनमें से कौन सी हिमाचल प्रदेश की दूसरी राजधानी है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, धर्मशाला। धर्मशाला हिमाचल प्रदेश राज्य की दूसरी राजधानी है। हिमाचल प्रदेश राज्य की दो राजधानियां हैं, एक है शिमला जो ग्रीष्मकालीन राजधानी है और दूसरी है धर्मशाला जो कि शीतकालीन राजधानी है। और हिमाचल प्रदेश को देवभूमि भी कहा जाता है, इसे भी आप याद रखें।
आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, मध्य प्रदेश में पहला जल अभिषेक अभियान किस वर्ष में प्रारंभ किया गया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, 2006 में। मध्य प्रदेश में पहला जल अभिषेक अभियान 2006 में आरंभ किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, किस वर्ष बांग्लादेश मुक्ति युद्ध भारत और पाकिस्तान के बीच लड़ा गया था? आपसे पूछा गया है किस वर्ष में भारत बांग्लादेश मुक्ति युद्ध भारत और पाकिस्तान के बीच लड़ा गया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, उन्नीस सौ इकहत्तर में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, पूर्वोत्तर भारत की पहली भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की आधारशिला कहाँ पर रखी गई थी? आपसे पूछा गया है पूर्वोत्तर भारत की पहली भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की आधारशिला कहाँ रखी गई थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, गोगामुख। पूर्वोत्तर भारत अर्थात पूर्व भारत की बात की जाए तो पहली भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान गोगामुख असम राज्य में रखी गई थी। असम की राजधानी है दिसपुर। असम के सीएम है सर्बानंद सोनोवाल और असम के गवर्नर हैं जगदीश मुखी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, इसरो के संस्थापक कौन है? चार ऑप्शन और आपको बताना है इनमें से इसरो के संस्थापक कौन है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, विक्रम साराभाई। इसरो के संस्थापक हैं विक्रम साराभाई और इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन और यह भारत के लिए अंतरिक्ष कार्यक्रम का कार्य करती है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, भारत के संविधान को संविधान सभा द्वारा किस वर्ष में अपनाया गया था? चार ऑप्शन है और आपको बताना है भारत के संविधान को संविधान सभा द्वारा किस वर्ष में अपनाया गया था। तो चार ऑप्शन है और इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, उन्नीस सौ उनचास में। भारत के संविधान को संविधान सभा द्वारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था। और यदि पूछा जाए भारतीय संविधान कब से लागू हुआ था तो उसका आंसर होगा 26 जनवरी 1950 से। संविधान सभा द्वारा संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया और भारत का जो संविधान है वह 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों, यदि आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, संघ शासित प्रदेशों को किनके द्वारा प्रशासित किया जाता है? चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से किसके द्वारा संघ शासित प्रदेशों का शासन किया जाता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, उप राज्यपाल, लेफ्टिनेंट गवर्नर। संघ शासित प्रदेशों का जो प्रशासन होता है वह उप राज्यपाल अर्थात लेफ्टिनेंट गवर्नर के द्वारा किया जाता है। वर्तमान में भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या आठ है, इसे भी आप अच्छे से याद कर लें। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
दोस्तों, यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। और यदि आप लोगों को mp police exam 2016, 2017, MP police sub inspector exam 2016, 2017 और अन्य सभी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर्स पेपरों के जीके, जीएस और साइंस के क्वेश्चंस की वीडियो देखना है तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं। और आप इन सभी वीडियोस की पीडीएफ फाइल मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, जिन क्रिया के नियमन का सबसे अधिक स्वीकार लाभ चुने। चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से जिन क्रिया के नियमन का सबसे अधिक स्वीकार लाभ कौन सा है। पहला ऑप्शन है सिर्फ अपने चयापचय को पर्यावरण परिवर्तन हेतु समायोजित करने के लिए कोशिकाओं को सक्षम करता है, तो यह जिनके बारे में सही है। दूसरा ऑप्शन है सिर्फ विकास और विभेदन में भूमिका निभाता है जिसके कारण संरचना विकास होता है, यह भी सही है। और तीसरा ऑप्शन है सिर्फ प्रोटीन संश्लेषण बंद कर दिया जाता है जब आवश्यक नहीं होता है, तो यह भी सही है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, उपयुक्त सभी। जिन क्रिया के नियमन का जो लाभ है वह उपयुक्त सभी उदाहरण है और जिनकी खोज मेंडल ने की थी, इसे भी आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है। चार ऑप्शन और आपको बताना है इनमें से कौन सा कथन असत्य है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, समान जनन कोशिकाओं की संतति कोशिकाएं समरूपी नहीं होती है, यह असत्य कथन है। और बाकी के जो कथन है वह सभी सत्य हैं, तो उन्हें भी हम देख लेते हैं। समसूत्रण शरीर के सुधार में सहायक होता है, यह राइट है। दूसरा ऑप्शन है कोशिका विभाजन से शरीर का आकार बढ़ता है, यह भी सही है। अर्धसूत्रजननी कोशिकाओं में होता है, यह भी सही है। तो यहाँ पर जो आपका असत्य कथन था वह है समान जनन कोशिकाओं की संतति कोशिकाएं समरूपी नहीं होती है, तो यह असत्य कथन है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, निम्न में से किस वैज्ञानिक ने आनुवांशिकता का सिद्धांत दिया था। चार ऑप्शन और आपको बताना है इनमें से किस वैज्ञानिक ने आनुवांशिकता का सिद्धांत दिया था। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, मेंडल ने। मेंडल ने आनुवांशिकता के सिद्धांत की खोज की थी और मेंडल ने आनुवांशिकता के सिद्धांत के खोज के लिए प्रयोग में जो पौधे उपयोग किया था वह था मटर का पौधा। तो इसने मटर के पौधे का उपयोग अपने प्रयोग के दौरान किया था। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, एन ए टू ओ में कौन से आयन उपस्थित होते हैं। आपसे पूछा गया है एन ए टू ओ में कौन से आयन उपस्थित होते हैं, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, N A plus O two minus. N A two O में एन ए प्लस तथा ओ टू माइनस उपस्थित होते हैं। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, परमाणु ऊर्जा संयंत्र खालिस्तान को निर्मुक्त करके वायु को प्रदूषित करता है। चार ऑप्शन है और आपको बताना है जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र होते हैं वहां से इनमें से क्या मुक्त होता है जिसके कारण वायु प्रदूषित होती है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, रेडियो सक्रिय विकिरण। परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो न्यूक्लियर पावर प्लांट होते हैं उनसे रेडियो सक्रिय विकिरण उत्सर्जित होती है जिसके कारण वायु प्रदूषित होती है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न है हमारा, किसी वस्तु के आकार का समतल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब के आकार से अनुपात क्या होता है? आपसे पूछा गया है यदि कोई वस्तु समतल दर्पण के सामने रखी जाए तो उस वस्तु और समतल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब के आकार का अनुपात क्या होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, एक अनुपात एक। समतल दर्पण अर्थात आप जो घरेलू दर्पण यूज़ करते हैं उसे समतल दर्पण कहा जाता है। तो आप यदि दर्पण के सामने खड़े होंगे तो जितना साइज आपका होगा उतना ही आपके प्रतिबिंब का होगा। और समतल दर्पण पर बना प्रतिबिंब आभासी और दर्पण के पीछे बना होता है तथा इसके पार्श्व बदल जाते हैं, इसे भी आप याद रखें। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, माइटोकॉन्ड्रिया एवं प्लास्टिड को अर्ध स्वास्थ्य कोशिकांग क्यों कहते हैं? आपसे पूछा गया है माइटोकॉन्ड्रिया एवं प्लास्टिड को अर्ध स्वास्थ्य कोशिकांग क्यों कहते हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, इनमें डीएनए, आरएनए, राइबोसोम और एंजाइम पाए जाते हैं। और माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा ग्रह अर्थात पावर हाउस भी कहा जाता है, इसे भी आप याद रखें। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, मांसपेशियों को अस्थियों से जोड़ता है। चार ऑप्शन दिए हैं और आपको बताना है इनमें से कौन सा मांसपेशियों को अस्थियों से जोड़ता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, कंडरा अर्थात टेंडन मांसपेशियों को अस्थियों से जोड़ता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, रेशम तंतु से प्राप्त किए जाते हैं। चार ऑप्शन है और आपको बताना है जो रेशम होता है इनमें से किस तंतु से प्राप्त किए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, कोकुन। रेशम तंतु कोकुन से प्राप्त किए जाते हैं और रेशम कीटों का पालन सेरीकल्चर कहलाता है, इसे भी आप याद रखें। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, हमारे सौर प्रणाली का निकटतम तारा कौन सा है? आपसे पूछा गया है हमारी सौर प्रणाली का निकटतम तारा कौन सा है। चार ऑप्शन है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, अल्फा सेंचुरी। हमारी सौर प्रणाली का जो सौरमंडल है उसका निकटतम तारा है अल्फा सेंचुरी। और यदि आपसे पूछा जाए पृथ्वी का निकटतम तारा कौन सा है तो उसका आंसर होगा सूर्य। सूर्य पृथ्वी का निकटतम तारा है तथा अल्फा सेंचुरी सौरमंडल का निकटतम तारा है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, विभवांतर के मापन के लिए प्रयुक्त होने वाली डिवाइस कौन सी है? चार ऑप्शन है, आपको बताना है इनमें से किस डिवाइस का उपयोग विभवांतर के मापन के लिए किया जाता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, वोल्ट मीटर का। वोल्ट मीटर का उपयोग विभवांतर के मापन के लिए किया जाता है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, निम्न में से किस एक रक्त वाहिका में केवल बी ऑक्सीजनित रुधिर होता है? चार ऑप्शन और आपको बताना है इनमें से किस एकमात्र रक्त वाहिका में केवल बी ऑक्सीजनित रुधिर होता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, फुफ्फुस धमनी। फुफ्फुस धमनी में बी ऑक्सीजनित रुधिर होता है और सामान्यतः जो धमनियां होती हैं वह शुद्ध रक्त का प्रवाहित करती हैं, लेकिन फुफ्फुस धमनी अर्थात पल्मोनरी जो धमनी होती है वह बी ऑक्सीजनित रुधिर को प्रवाहित करती है या सभी धमनियों में अपवाद होती है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न हमारा, जब रात को आकाश में चांद बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता है तो इसे क्या कहा जाता है? पूछा गया आपसे, जब रात को आकाश बिल में चांद बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता है तो इसे क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, अमावस्या। जब रात में चंद्रमा आकाश में दिखाई नहीं देता है तो वह दिन अमावस्या का दिन होता है। इसे न्यू मून डे के रूप में भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न उल्लेखित फसलों में से कौन सी दो फसलें खरीफ की फसलें हैं? चार ऑप्शन दिए हैं और इनमें दो दो फसलों के नाम दिए गए हैं, तो आपको बताना है इनमें से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो खरीफ फसलों से संबंधित है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, धान एवं मूंगफली। धान एवं मूंगफली फसलें खरीफ फसलों से संबंधित हैं। खरीफ की फसलें वर्षा ऋतु में बोई जाती हैं, जैसे मक्का, सोयाबीन और ज्वार। और रबी फसलों की बात की जाए तो रबी फसलें शीत ऋतु में बोई जाती हैं, जैसे गेहूं, चना, सरसों इत्यादि। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, खरीफ फसल की अवधि क्या है? आपसे पूछा गया है जो खरीफ फसल होती है उनकी अवधि क्या होती है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, जून से अक्टूबर। खरीफ फसलें, अभी मैंने आपको बताया कि खरीफ फसलें वर्षा ऋतु के दौरान बोई जाती हैं, तो इसकी जो अवधि होती है वह जून से अक्टूबर होती है। और यदि पूछा जाता है रबी की फसलों की अवधि क्या होती है, तो रबी फसलें शीत ऋतु के दौरान बोई जाती हैं, तो इसका आंसर होगा नवंबर से अप्रैल के दौरान। यहाँ आपसे खरीफ फसलों के बारे में पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर है जून से अक्टूबर माह के दौरान खरीफ फसलें बोई जाती हैं और खरीफ फसलें वर्षा ऋतु में बोई जाती हैं। उदाहरण मक्का, सोयाबीन, ज्वार इत्यादि। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। और यदि आप लोगों को किसी भी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर्स पेपरों के जीके, जीएस और साइंस के क्वेश्चन की वीडियो चाहिए तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं और अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। जय हिंद दोस्तों।